प्रधानमंत्री reeva में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस पर आयोजित पंचायती राज सम्मेलन में शामिल हुए। मोदी ने यहां 2300 करोड़ के रेल प्रोजेक्ट्स और सात करोड़ रुपए के पांच नल योज, नल जल योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। Pm Modi ने जनता को संबोधित करते हुए कांग्रेस पर पंचायतों से भेदभाव करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि पूज्य बापू कहते थे कि भारत की आत्मा गांव में बसती है, लेकिन कांग्रेस के गांधी के विचारों की अनसुना किया। नब्बे के दशक में पंचायती राज के नाम पर खाना पूर्ति की, गांव के लोगों को बांटकर राजनीतिक दलों में अपनी दुकानें चलाई।
कि गांव गरीब का जीवन आसान बनाने के लिए जो भी योजनाएं केंद्र सरकार ने बनाई हैं, उन्हें हमारी पंचायतें पूरी निष्ठा से जमीन पर उतार रही है। भाई और बहनों, आज यहां ई ग्राम स्वराज और ई ग्राम पोर्टल को मिलाकर जो नई व्यवस्था लॉन्च की गई है, उससे आपका काम और आसान होने वाला है। पहले की सरकार ने ग्राम पंचायतों तक ऑप्टिकल फाइबर पहुंचाने की योजना भी शुरू की थी, लेकिन उस योजना के तहत देश की 70 से भी कम, 100 भी नहीं, 70 से भी कम ग्राम पंचायतों को ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ा गया था। वो भी शहर के बाहर जो नजदीक में पंचायत पड़ती थी वहां पर गए थे। ये हमारी सरकार है जो देश की 2 लाख से ज्यादा पंचायतों तक ऑप्टिकल फाइबर को ले गई है। भाजपा की सरकार ने देश की करोड़ों महिलाओं को घर की मालकिन बनाया है। और आप जानते हैं, आज के समय में पीएम आवास का हर घर लाख रुपए से भी ज्यादा कीमत का होता है। यानी भाजपा ने देश में करोड़ों करोड़ों दीदी, करोड़ों दीदी को लखपति दीदी बनाया है।